दोस्तों स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, जी हाँ दोस्तों स्टाफ सिलेक्शन कमीशन जिसे हम एसएससी बोलते हैं, एसएससी ने निकाली थी एमटीएस की नोटिफिकेशन। अगर आपको देखा जाए तो 29 को उन्हें बोला था, ऐसा कुछ नोटिस भी आया था। अगर आप देखें यहाँ पर इंपॉर्टेंट नोटिस आया है रिगार्डिंग एमटीएस के बारे में। उसके बाद उन्होंने किया पाँच तारीख, मतलब पाँच फरवरी 2021 को notice of multitasking non technical staff examination के बारे में यहाँ पर ने भर्तियाँ निकाली हैं। पूरी भर्ती के बारे में बताऊंगा मैं आपको। फॉर्म में आपको मेन क्या क्या फिलअप करना है सारी जानकारी रहेगी। तो सबसे पहले हम अगर हम देखें ऑनलाइन, अगर आप फॉर्म देखेंगे भरेंगे तो सबसे पहले यहाँ पर अगर आप देखें कैंडिडेट नेम मांगा गया है, यहाँ पर चेंज नेम मांगा गया है, है ना, फादर नेम है, मदर नेम है, डेट ऑफ बर्थ डालनी है आपको, एज डालना है, जेंडर डालना है, यहाँ पर कैटेगरी भी दी हुई है, कैटेगरी आपको सेलेक्ट कर लेनी है, जैसे एस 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 सी यहाँ पे सेलेक्ट करी हुई है। Whether person with disability P W, nationality अगर हम देखें सिटीजन ऑफ इंडिया होना चाहिए। Make of mark of visible identification, जैसे आपके कोई भी स्किन में या कहीं पे भी कुछ मार्क हो तो आप वो आइडेंटिफाई करना रहेगा यहाँ पर, but it's not a compulsory. इसमें स्टार नहीं लगा, किसी में भी रेड स्टार नहीं लगा अगर आप देखें, ठीक है। और उसके बाद में ट्वेल्थ की ट्वेल्थ प्लस टेंथ यहाँ पे एग्जामिनेशन बोर्ड दिया हुआ है, आपको लिखना है, यहाँ पर रोल नंबर लिखना है आपको, टेंथ का रोल नंबर और कौन सी ईयर में किया था आपने tenth. Preference of examination centre आपको डालना है यहाँ पर। ये सारे चीज़ें नोटिफिकेशन में नीचे दी हुई है प्रेफरेंस के बारे में, कोड भी दिया है प्रेफरेंस का कि आपको कैसे डालना है, ठीक है। तो आप इसलिए नीचे से देख सकते हैं, ठीक है। अगर हम बात करें यहाँ वेदर ई एक्स सर्विस मैन, यहाँ पर पहले कभी हो तो नहीं है, ठीक है। Length of service in armed force अगर आपने किया हो आर्म आर्म फोर्स में काम तो कितना आप समय किया है आपने वो आपको यहाँ पर डालना होगा, और अगर नहीं किया है तो छोड़ दीजिए क्योंकि ये कंपलसरी नहीं है, ठीक है। कंपलसरी ये स्टार लगा हुआ है, देखिए वेदर ये एक्स सर्विस में स्टार लगा मतलब कंपलसरी है। Date of discharge from armed force, in case अगर आप आर्म्ड फोर्स में पहले हो तो आपको ये फील्ड भरनी है, और अगर नहीं अगर नहीं हो तो क्यों भरेंगे आप, नहीं भरना है, कंपलसरी नहीं है, पहले ही बताया था मैंने आपको, ठीक है। Have you already join a civil post by availing, नहीं नहीं है तो मतलब नो, ठीक है। Date of joining civil post, civil post के बारे में बोला है, अगर हो तो आप भर सकते हैं, नहीं हो तो नहीं भर सकते हैं, ठीक है। Whether seeking age election, age election यहाँ पे दी हुई है, एज इलेक्शन कोड का भी दिया है, सेलेक्ट कर सकते हैं। प्रेफरेंस अगर आप देखें स्टेट वाइज तो यहाँ पर A B C D F ये आपको ऐसे समझ में नहीं आएगा, आपको नीचे देखना पड़ेगा इसके लिए, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं आपको दिखाऊँ तो प्रेफरेंस यहाँ अगर आप देख सकते हैं, यहाँ पे आएगा ऑप्शन, यहाँ पे आता है प्रेफरेंस का आखिरी में, आप यहाँ से देख सकते हैं। ये देखिए कोड फॉर गिविंग प्रेफरेंस, तो यहाँ पे आप देखें तो ये पूरा पेज दिया हुआ है जिसमें आखिरी, ये आखिरी का पेज है, फिफ्टी सिक्स नंबर है, जिसमें सारा प्रेफरेंस दिया हुआ है, ठीक है। कैंडिडेट का आप कहीं पे भी कर सकते हैं अप्लाई, जब लगभग यहाँ पर स्टेट है थर्टी सिक्स रीजन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, तो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर हाईएस्ट एजुकेशन क्वालिफिकेशन की मार्कशीट आपको यहाँ पर जो भी आपने किया है वो लगानी है। डिटेल क्वालिफिकेशन एजुकेशन क्लास जो भी डिटेल है दसवीं की वो डालना है आपको।
और अगर आप यहाँ पे देखें, यहाँ पे ऑप्शन दिख रहा है status passing year, state board, name of board, roll number, percentage, ये आपके टेंथ के डालने हैं, ट्वेल्थ के डालने हैं, ऐसे डालने हैं, ठीक है। Do you want to make personal information available for accessing job opportunity in in terms of D O N T, मतलब uh, अगर इनकेस अगर आगे कभी पर्सनल इन्फॉर्मेशन चाहिए है ना, तो आपके लिए जॉब अपॉर्चुनिटी के लिए तो आप यस कर दीजिएगा ऐसे, ठीक है। और उसके बाद अगर आप नीचे देखें यहाँ पर आपको यहाँ पर एड्रेस दिखेगा, स्टेट दिखेगा, डिस्ट्रिक्ट दिखेगा, ये सारी चीज़ें दिखेंगी, ठीक है। Twenty five number contact detail of other national, है ना, फोटोग्राफर सिग्नेचर आपको यहाँ पर लगाने पड़ेंगे। आप डेमो भी देख रहे होंगे। और यहाँ अगर हम देखें तो यहाँ पर आपको फोटोग्राफ जो अलाउड फाइल साइज है बीस के बी से पचास के बी होना चाहिए और सिग्नेचर साइज दस के बी से ट्वेंटी के बी का साइज होना चाहिए। यहाँ पर अगर फॉर्मेट देखें तो J P G, J P G format दिया हुआ है, ठीक है, तो जे पी जी फॉर्मेट लगाना है। और आपको यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ अपनी सेलेक्ट करनी है और डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालना है यहाँ पर, है ना, और डेट मेंशन करना है। इन डिक्लेरेशन फॉर्म दिया हुआ है कि सारी कंडीशन जो आपने सारा टर्म एंड कंडीशन पढ़ के ही आपका ये फॉर्म जमा किया है, ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से पढ़ लेनी है एक बार और। और इसमें I declare all the statement made in application, मतलब जो भी चीज़ आपने यहाँ भरी हुई है सारी सही हैं और लीगल है, ठीक है, ये सारी चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई हैं और आपके कोड डालकर यहाँ पे प्रीव्यू करना है, ठीक है। उसके बाद अगर आप देखें तो आप दोस्तों आपको नॉर्मल करना है, आपको आधार कार्ड की डिटेल डालनी है, अपना आधार नंबर डालना है, टाइप आईडी डालनी है, टाइप आईडी मतलब कोई भी आईडी डाल सकते हो, voter ID card, PAN card, ID, Aadhaar card, ये सारी चीज़ें लगा सकते हो आप। तो आईडी कार्ड में अगर आप वोटर आईडी कार्ड लेते हो तो ID card, voter ID card का नंबर डलेगा, नाम होगा आपका, वेरीफाई नाम करना पड़ेगा, जो नाम है रिपीट लिखना पड़ेगा। और अगर आपने फ्यूचर में इनके केस का भी नाम चेंज किया हुआ है, मार्कशीट में चेंज किया हुआ है, ऐसा होता है ना कि चेंज करने के बाद फिर वापस चेंज करवाते हैं तो फॉर्म भरना पड़ता है, ऐसा अगर आपको भरना होता है, आप यहाँ अगर किया हो तो करना होगा आपको। फादर नेम यहाँ पे लिख दीजिए, वेरीफाई फादर नेम, ठीक है। अगर आप मदर नेम यहाँ पे लिखना है, ठीक है, वेरीफाई करना मदर नेम को, यार ये सारा कंपलसरी है, स्टार वाला लिया है पोर्शन। अगर आप नीचे जाओगे तो यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ मिलेगी आपको, डेट ऑफ बर्थ डालनी है, मेट्रिकुलेशन की डिटेल डालनी है आपको, कहाँ से किया आपने, एजुकेशन बोर्ड को वेरीफाई करना है, रोल नंबर डालना है, वेरीफाई करना है रोल नंबर को, ईयर ऑफ पासिंग डालना है, वेरीफाई करना है ईयर ऑफ पासिंग को, जेंडर डालना है, वेरीफाई करना है जेंडर को, लेवल ऑफ एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो दिया हुआ है ग्रेजुएशन, और मोबाइल नंबर आपको डालना है। और फिर बाद में आपको ये नेक्स्ट करना है पूरा भरने के बाद, ईमेल आईडी भी है, तो सारा जितना भी दिख रहा है आपको ये पूरा कंपलसरी है, स्टार लगे हुए हैं सारी जगह, ठीक है। अगर आप यहाँ पे देखें एडिशनल एंड कॉन्टैक्ट डिटेल लिया हुआ है, इसमें कैटेगरी दी हुई है, वेरीफाई कैटेगरी दी हुई है, है ना, नेशनलिटी आपको दी हुई है, आइडेंटिफिकेशन मार्क्स दिया हुआ है, मोल ऑन राइट साइड जैसे मैंने बताया था, टाइप ऑफ डिसेबिलिटी अगर हो तो डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट लगेगा, उसका नंबर भी लगेगा, ठीक है, स्टेट और नंबर भी लगेगा, और सारा चीज़ ही कंपलसरी है। आप देखें दोस्तों, है ना, तो आप इससे पीछे हट नहीं सकते, आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन डालनी पड़ेगी और आखिरी में फाइनल सिलेक्शन करना है और सबमिट करना है। दोस्तों ये था वीडियो फॉर्म में ये Important Information थी। अगर आपको कुछ और डिटेल भी चाहिए हो, कुछ और भी जानकारी चाहिए हो तो COMMENT जरूर करिएगा। मिलूंगा आपको नई वीडियो नए कंसेप्ट के साथ। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।